जय हिंद। इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Suzlon energy कंपनी के बारे में। Suzlon energy कंपनी को लेकर गवर्नमेंट की तरफ से एक राहत भरी खबर निकलकर सामने आई है। तो यदि आप इस कंपनी के शेयर होल्डर्स हैं तो इस खबर को जरा ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि आपके लिए खबर काफ़ी काम की होने वाली है। लेकिन आप पूछ सकते हैं कि जब खबर इतनी राहत भरी है तो आज इसके share price में इतना ज़्यादा गिरावट देखने को क्यों मिला? तो share price में गिरावट के पीछे की असली वजह क्या है, इस वीडियो में उसके बारे में भी तफसील से बताऊँगा। लेकिन शुरुआत करते हैं एकदम शुरू से। हम जानते हैं कि Suzlon energy wind turbine बनाने के सेक्टर में काम करती है और इस क्षेत्र में यह भारत की लीडिंग कंपनी है, इसलिए गवर्नमेंट का भी इस कंपनी पर खास तवज्जो रहता है। अब बात करते हैं share price में गिरावट की। तो देखिए, जब आज इस कंपनी का share price ओपन हुआ तो वो था नौ रुपये नब्बे पैसा, यानी कि इस प्राइस पर कंपनी का share price आज ओपन हुआ और दिन भर में इसने नौ रुपये पंचानवे पैसा का हाई भी बनाया, लेकिन शाम होते होते इसने नौ रुपये दस पैसा पर क्लोजिंग दे दी। इसके पीछे की असली वजह है प्रॉफिट बुकिंग। और प्रॉफिट बुकिंग आज सिर्फ Suzlon energy में नहीं हुई है, बल्कि एनएसई के तमाम ऐसी कंपनियां हैं और दिग्गज कंपनियां सब में प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली। इसके पीछे एक तो असली वजह यह है कि आज था शुक्रवार के दिन, यानी कि बाजार का आखिरी दिन, जिस दिन बिकवाली अमूमन देखने को मिलती है। और अगर इस कंपनी के बारे में बात करें तो रिजल्ट आने के बाद से इस कंपनी के share price में अच्छी खासी तेजी देखने को मिल रही थी। लगभग साढ़े सात रुपये से बढ़कर इस कंपनी का share price साढ़े दस रुपये के आसपास तक गया था। तो प्रॉफिट बुकिंग होना इसमें स्वाभाविक था। लोगों ने, जिन लोगों ने भी शॉर्ट टर्म के लिए इसमें इन्वेस्टमेंट किया था, उन लोगों ने अपना प्रॉफिट बुकिंग किया है, अपना जो कमाया हुआ है उसको निकाला है। तो share price हल्का डाउन जाना स्वाभाविक है, लेकिन अगर आपका नजरिया इस कंपनी में लंबी अवधि के लिए है तो चिंता की कोई बात नहीं है। अब सीधे चलते हैं, वो राहत भरी खबर क्या है उस पर बात करते हैं। तो देखिए, हम जानते हैं कि Suzlon energy के पास जो सबसे बड़ी समस्या थी वो उसके कर्ज को लेकर थी। Suzlon energy के पास अब लगभग पंद्रह बैंकों का आठ हज़ार करोड़ रुपए के आसपास कर्ज था। अब गवर्नमेंट ने कहा है, चूँकि गवर्नमेंट का इस कंपनी पर खास तवज्जो रहता है, तो गवर्नमेंट ने कहा है कि अब वो यानी कि गवर्नमेंट इस कर्ज को चुकाएगी। गवर्नमेंट की बेसिकली दो कंपनियां हैं, एक का नाम है आरईसी और दूसरे का नाम है आईआरईडीए। ये दोनों कंपनियां मिलकर आठ हज़ार करोड़ रुपए के कर्ज को चुकाएंगी। इसलिए अब अब Suzlon energy के पास कोई तनाव नहीं है, यह कंपनी खुलकर अपना काम करेगी। मेन इस कंपनी के share price को नहीं बढ़ने के पीछे जो कारण था वो इसका कर्जा ही था, लेकिन अब कर्जा का तनाव इस कंपनी पर नहीं है, तो कंपनी खुलकर अपना काम करेगी और देर सवेर अब इसके share price में उछाल आएगा ही आएगा। इसलिए जो लोग प्रॉफिट बुक करके निकल गए हैं वो तो थोड़ा सा रुपया लेकर निकले होंगे, लेकिन यदि आपका नजरिया लंबी अवधि के लिए है तो आप बोरा भर भर के रुपया, बोरा नहीं भी भर के तो कम से कम पॉकेट भर के तो जरूर निकलिएगा, इसलिए बने रहिए। अब बात करते हैं जो दो कंपनियां हैं, एक बार इनका फुल फॉर्म जान लेते हैं। पहली कंपनी आरईसी यानी कि रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन कॉर्पोरेशन और दूसरी कंपनी आईआरईडीए यानी कि Indian renewable energy development agency. ये इस दोनों कंपनी का फुल फॉर्म है। ये किस फॉर्म में इस साठ हज़ार कर्जे को चुकाएंगी आप वह भी जान लीजिए। सबसे पहले चार हज़ार करोड़ रुपए यानी कि दो हज़ार करोड़ आरईसी और दो हज़ार करोड़ रुपए आईआरईडीए चुकाएगी और बाकी का चार हज़ार रुपये के जो चुकाना है उसके लिए इनको इक्विटी दिया जाएगा, यानी कि Suzlon energy के share चार हज़ार करोड़ रुपए के इन दोनों कंपनी को दिए जाएंगे। तो ये थे राहत भरी खबर जिसके बारे में मैंने आपको बताया। उम्मीद करता हूँ इस राहत की खबर सुनकर आपको भी थोड़ी राहत मिली होगी। और आपको मैं फिर कहता हूँ, यदि आपका नज़रिया इस कंपनी में लंबी अवधि का है तो बेशक बने रहिए, क्योंकि गवर्नमेंट का भी लक्ष्य दो हज़ार तक भारत में जितनी ऊर्जा जनरेट होती है उसमें 50 परसेंट ऊर्जा सिर्फ रिन्यूएबल एनर्जी से प्राप्त किए जाएँ। और मैंने आपको बताया कि Suzlon energy रिन्यूएबल एनर्जी के सेक्टर में काम करने वाली भारत की लीडिंग कंपनी है, तो ज़्यादातर फायदा इसी कंपनी को मिलेगा। उम्मीद करता हूँ आप मेरी बातों को समझ पा रहे होंगे। यह अपडेट आपको पसंद आया होगा। मन में कोई भी सवाल है, कोई शंका है, डाउट है तो हमसे comment में आप जरूर पूछिए, मैं सबके comment का रिप्लाई देता हूँ। पर्सनली मुझसे जुड़कर आप बातें करना चाहते हैं तो मुझे Instagram पे फॉलो कर लीजिए। और यदि आप शेयर बाजार से संबंधित रेगुलर अपडेट पाना चाहते हैं तो आप हमारे Telegram चैनल से भी जुड़ सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, देर मत कीजिए, जुड़िए और जुड़ कर सीखिए और कमाना शुरू कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।